Hello guys, welcome to my channel Education Techpoint. और आज हम स्टार्ट करने वाले हैं class 6 में chapter number four more on PowerPoint two thousand ten, और जिसमें हम थ्योरी एंड प्रैक्टिकल दोनों ही कंप्लीट करते हैं। तो आप साथ के साथ एक बता दूं कि आप पूरा चैप्टर कंप्लीट करने के बाद एमसीक्यू टाइप टेस्ट दे सकते हैं, जो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। सो गाइस, आगे चलने से पहले सबसे पहले मेरे चैनल को सबसे पहले सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ के साथ बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिएगा, जिससे न्यू वीडियो के नोटिफिकेशंस आपको मिलते रहें। तो चलिए अब चलते हैं अपने चैप्टर की तरफ, स्टार्ट करते हैं कि इसमें जो PowerPoint स्टार्ट किया गया है वो एडिंग स्लाइड से किया गया है। मीन टू से कि आप अभी class 6 का चैप्टर पढ़ रहे हो और क्लास फिफ्थ में अगर आपने PowerPoint का बेसिक स्टडी नहीं की है तो आप आई बटन पर क्लिक करके क्लास फिफ्थ का पहले जब कंप्लीट पढ़ लीजिएगा, फिर PowerPoint को स्टार्ट कीजिएगा। अदरवाइज आपको समझ में नहीं आएगा कि PowerPoint है क्या। ओके, तो चलते हैं, तो स्टार्ट करते हैं। There are several ways to add a new slide to the presentation. तो अगर आपको नहीं पता तो मैं बता दूं कि एक PowerPoint Microsoft ऑफिस का ही वर्जन होता है जिसमें आप स्लाइड्स बनाते हो। स्लाइड क्यों बनाते हो? मान लीजिए आपको एक टॉपिक पर समझाना है, वो टॉपिक पर समझाने के लिए, जैसे मैं आपको समझा रहा हूँ तो मिनटों से स्लाइड पर ही समझा रहा हूँ लगभग, तो इस पर मैं आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूँ। इस तरह आप किसी कंपनी ऑर्गेनाइजेशन में आ, कि अपनी प्रेजेंटेशन बनाकर किसी टॉपिक को क्लियर कर सकते हो। तो there are several ways to add a new slide to the presentation. Presentation पर न्यू स्लाइड को ऐड करने के लिए कई सारे वे दिए गए हैं, जैसे ऑफिस थीम दी हुई है, डुप्लीकेट स्लाइड दिए हुए हैं, स्लाइड फ्रॉम आउटलाइन और रीयूज स्लाइड, ये पॉइंट दिए हुए हैं। तो पहले ये आपको ये पता होना चाहिए कि how to open PowerPoint. तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि मैं तो विंडो टेन चला रहा हूं, तो इसमें तो रूल्स थोड़ा अलग हो जाता है। मैं आपको बता दूं कि आपके कंप्यूटर में आप इसको कैसे ओपन कर सकते हो। तो सबसे पहले स्टार्ट बटन पर क्लिक करना है आपको। स्टार्ट बटन पर क्लिक करने के बाद आपको क्लिक करना है माइक्रोसॉफ्ट माइक्रोसॉफ्ट वर्ड पर, सॉरी ऑफिस पर, और उसके बाद करना है आपको माइक्रोसॉफ्ट PowerPoint पर क्लिक करना है। ओके, जैसे आप ओपन कर दोगे, आ, ये इस चीज़ को फॉलो कर दोगे तो ओपन हो जाएगा। अदरवाइज आप विंडो की के साथ आर दबाएंगे और जो बॉक्स आएगा उसमें आप win sorry power P N T type कर देंगे तो आपका Microsoft PowerPoint ओपन हो जाएगा, यानी M S PowerPoint open हो जाएगा। तो मैं इसको रन कमांड के थ्रू बोलता हूँ, विंडो प्लस are के साथ की दबाता हूँ। आप, आप कॉर्नर में देख सकते हो कि यहाँ पर एक बॉक्स आ गया है। यहाँ पर आपको टाइप करना है पावर पी एन टी।
और आपको ओके कर देना है या एंटर कर देना है। तो आपके सामने पावर पॉइंट खुल गया। तो पावर पॉइंट में ये स्लाइड होते हैं, यहाँ पर हम स्लाइडिंग ऐड करते हैं। तो स्लाइड ऐड करने के लिए कई सारे रूल्स बताए हैं, तो अभी जो रूल्स हैं उनको थोड़ा फॉलो करेंगे। You have already learned how to insert slide using office theme. आप पहले पढ़ चुके हो कि ऑफिस थीम स्लाइड कैसे इंसर्ट करते हैं। We will learn about duplicate slide and reuse slide here. तो आज हम इसके बारे में पढ़ेंगे, हम पढ़ेंगे डुप्लीकेट स्लाइड कैसे इंसर्ट करते हैं या रीयूज स्लाइड कैसे इंसर्ट करेंगे। To create a duplicate slide in your presentation step are follows. कोई स्टेप फॉलो करनी है हमें। Select the slide you want to duplicate, click the new slide, choose the duplicate slide from the drop down menu to copy the selected slide appear underneath the original. Okay, तो आगे देखते हैं कि आगे क्या दिया हुआ है। आगे दिया हुआ है कि आप पहले सबसे पहले इस रूल को, इस मैटर को समझ लीजिएगा कि आप डुप्लीकेट स्लाइड कैसे इंसर्ट कर सकते हो। तो ये आपके पास स्लाइड है, तो अकॉर्डिंग टू रूल क्या आप क्या करोगे कि यहाँ पर क्लिक करोगे स्लाइड में और जाओगे यहाँ पर डुप्लीकेट स्लाइड। जैसे आप इस पर क्लिक करोगे डुप्लीकेट स्लाइड हो जाएगा। या second thing is right click करोगे यहाँ पर डुप्लीकेट स्लाइड करोगे तो यहाँ पर फिर से स्लाइड आ जाएगी डुप्लीकेट। या फिर एक और कंट्रोल डी आप प्रेस करेंगे, कंट्रोल डी, ऐसी कंट्रोल टी करेंगे तो यहाँ डुप्लीकेट स्लाइड आ जाएगा। मीन टू से ये डुप्लीकेट स्लाइड आ जाएगा। तो मैं यहाँ पे करता हूँ पावर पॉइंट। ओके, आप डुप्लीकेट के लिए फिर से ट्राई करते हैं और यहाँ पर डुप्लीकेट पर क्लिक करेंगे तो देखिए डुप्लीकेट स्लाइड आ चुकी है, सेम टू सेम। ओके, तो इस तरीके से यानी इस तरह से आप डुप्लीकेट स्लाइड इंसर्ट करा सकते हैं। नेक्स्ट नेक्स्ट कि how to again insert slide. Okay, तो slide in the context menu that open to reuse slide from the exiting representation uh, steps are follows. The uh, click the new slide command, choose the reuse slide from the drop down menu. The reuse slide task panel window appears at the right of our screen. मैं इसको प्रैक्टिकली समझाने वाला हूँ आपको। Select the browse button and then select the command browse slide library on browse file. Uh, in order to locate the slide the browse dialog box appears. Okay, तो मैं इसको प्रैक्टिकली क्लियर करने वाला हूँ और उसके बाद अभी कुछ स्टेप और दी हुई हैं, इस स्टेप को भी पढ़ लेंगे, उसके बाद क्लियर करेंगे। To sorry go to the folder which content the PowerPoint files from which you want to reuse the slide and selected files. Click open the browse dialog box from the uh, from slide of uh, from sorry from the list of slide that appear, just click on desired slide to insert it in your presentation. तो मीन टू से इसका क्या है, मीन इसका कि आप कैसे इसको रीयूज, मतलब जो पहले स्लाइड बनाई है उनको कैसे आप इंसर्ट कराएंगे।
तो मैं इसको करने के लिए आप क्या करेंगे कि यहाँ पर स्लाइड पर क्लिक करेंगे और यूज स्लाइड पर जाएंगे। तो कहा था कि राइट कॉर्नर पे एक फिर से बॉक्स आ जाएगा, तो आप यहाँ से पहले ब्राउज कर सकते हो। एक तो लाइब्रेरी के थ्रू, लाइब्रेरी मीन टू से कि आप पहले से यहाँ पर कुछ फाइलें दी होंगी लाइब्रेरी में, अगर दी होंगी ठीक है, अदरवाइज आप क्या करोगे कि यहाँ पर आप ब्राउज फाइल करोगे और यहाँ से कहीं जो आपके पास ऑलरेडी एक प्रेजेंटेशन बनी हुई उसकी स्लाइड चाहिए, तो मैंने इसको क्लिक किया और ओपन किया। ओपन करते ही देखिए आप देख सकते हो यहाँ पर राइट पर स्लाइड्स आ चुकी हैं यहाँ पर, और मुझे मुझे जो स्लाइड चाहिए मैं उस पर क्लिक कर दूंगा तो वो स्लाइड आ जाएगी। जैसे मैं इस पर क्लिक किया तो ये स्लाइड मेरे सामने आ चुकी है, मैंने इस पर क्लिक किया तो ये स्लाइड आ चुकी है, और लेफ्ट में देख रहे हो स्लाइड ऐड होती जा रही है। तो आप जो पहले स्लाइड आपको आपने बनाई थी उस स्लाइड को आप यूज कर सकते हो। होप सो क्लियर समझ में आ रहा है, और नहीं आ रहा हो तो प्लीज़ मुझे कमेंट बॉक्स में लिख दीजिएगा, मैं आपको किसी और तरह से कोशिश करूंगा समझाने की। ओके, तो नेक्स्ट चलते हैं। नेक्स्ट क्या है, चेंजिंग बैकग्राउंड ऑफ स्लाइड। देखिए आपने स्लाइड लिया, स्लाइड ली हुई है तो इन स्लाइड में आप बैकग्राउंड भी चेंज कर सकते हो। बैकग्राउंड मीन से कि इसके बैकग्राउंड का कलर क्या होना चाहिए। हाल फिलहाल मैं इसको क्लोज करने वाला हूँ और मैं थोड़ा बड़ा करने वाला हूँ इसको। तो क्या होना चाहिए, तो इसके लिए थोड़ा जो दिया है पढ़ लेते हैं, फिर मैं प्रैक्टिकली करूंगा। You can change the appearance of the slide by changing the background colour, its shade, pattern and texture. आप क्या क्या चेंज कर सकते हो, बैकग्राउंड कलर चेंज कर सकते हो, उसकी शेडिंग चेंज कर सकते हो, pattern and texture. You can also use the picture as the background. आप बैकग्राउंड पर पिक्चर भी यूज कर सकते हो। तो कैसे, to change the background style step are the follows. Click on the slide that you want to add a background colour. आप सबसे पहले स्लाइड पर क्लिक करेंगे बैकग्राउंड कलर को ऐड करने के लिए, गो टू डिजाइन, डिजाइन पर जाएंगे, बैकग्राउंड स्टाइल पर क्लिक करेंगे, फॉर्मेट बैकग्राउंड पर क्लिक क्लिक करेंगे। Format background dialog box appear, एक डायलॉग बॉक्स ऑफर होगा like this. You can choose the among sorry amongst using a solid fill, apply a gradient, a picture or a texture or a pattern as a background for the slide. तो आप सिलेक्ट कर सकते हो जो जो आपको चाहिए। प्रैक्टिकली समझेंगे अभी, तो प्रैक्टिकली स्टार्ट करते हैं। प्रैक्टिकली क्या है, तो सबसे पहले आप पावर पॉइंट स्लाइड पर पहुंचिए और यहाँ पर पहुंचने के बाद आपको डिजाइन पर जाना है। जैसे आपने डिजाइन पर गए, डिजाइन पर यहाँ बैकग्राउंड कलर, तो आप नॉर्मली बैकग्राउंड कलर देख सकते हो चेंज हो रहे हैं। अदरवाइज अगर आपको और भी अच्छे चाहिए तो आपको फॉर्मेट बैकग्राउंड पर क्लिक करना है और फॉर्मेट बैकग्राउंड पर क्लिक करने के बाद आप ये बॉक्स देख रहे हो, इसमें सॉलिड की बात करेंगे। सॉलिड का मतलब है कि आपके सामने जो भी कलर लेना चाहते हो आपके इस पिछली वाली स्लाइड पे आ जाएगा जो आप जिसको अप्लाई करना चाहते हो। ओके, आप देख रहे हैं मैं क्लिक कर रहा हूँ और आपके सामने ये कलर चेंज हो रहा है। Then आ जाइए ग्रेडियंट कलर। ग्रेडियंट कलर पर आप देख रहे हो कि यहाँ पर आ, कई सारे कलर दिए हुए हैं और आप भी अपना सिलेक्ट कर सकते हो कि ब्लू चाहिए या जो भी कलर चाहिए। आप यहाँ कलर रेड ले लिया तो ये ग्रेडियंट मीन टू से शाइनिंग वाला कलर यहाँ पर आ जाएगा। और इस तरीके से आप देख रहे हो कि आप चेंजेस भी यहाँ पे कर सकते हो। ओके, अब थोड़ा और आगे बढ़ते हैं तो इसी में और भी डिजाइन दी हुई है, जैसे आप ये देख रहे हो और भी देख सकते हो, बहुत सारी डिजाइन दी हुई हैं और आप सिलेक्ट कर सकते हो इनमें से। ओके, तो ये आपकी समझ में आ रहा होगा। और उसके बाद आपको ब्राइटनेस, कॉन्ट्रास्ट यहाँ से भी आप ट्रांसपेरेंसी बढ़ा सकते हो, घटा सकते हो। उसके बाद आता है हमारा पिक्चर ऑफ टेक्सचर। आप पिक्चर ले सकते हो, यहाँ पे कोई पिक्चर लेनी है आपको, जैसे कि यहाँ पर आप फाइल में जाएंगे, आप फाइल से पहले मैं आपको बता दूं कि यहाँ पर टेक्सचर में दिए हुए हैं डिजाइन्स कुछ, आप देख सकते हो। मैं क्लिक करके आपको दिखा दिखा रहा हूँ मैं यहाँ पर। और आप जैसे फाइल में जाएंगे, फाइल में से कोई पिक्चर आपको लेनी है तो पिक्चर लेने के लिए आपको मैं जैसे कि एक पिक्चर ऑलरेडी एक ले लेता हूँ, मैं डेस्कटॉप पे से ले लेता हूँ। डेस्कटॉप डेस्कटॉप पर और नाइन्थ का मैंने कुछ बनाया हुआ था यहाँ पर, मैं अपना ही यहाँ पे एक पिक्चर ले लिया है। ओके, तो ये पिक्चर यहाँ पर आ चुकी है। तो आप इस तरह पिक्चर भी ले सकते हो, क्लिप बोर्ड में से भी पिक्चर ले सकते हो, क्लिप बोर्ड में अगर होंगी तो, अदरवाइज क्लिप आर्ट में से भी ले सकते हो। यहाँ पर ये देखिए, यहाँ पर एक क्लिप आर्ट ओपन हो गया, जो भी लेनी है क्लिक कर देंगे, ओके कर देंगे और पिक्चर आपकी स्लाइड पर आ जाएगी। थोड़ा टाइम लगेगा, देखिए ये स्लाइड पर आ चुकी है। तो यहाँ के साथ साथ आप पिक्चर करेक्शन भी कर सकते हो। पिक्चर करेक्शन मीन टू से कि पिक्चर का स्टाइल और ये सब कुछ बदल सकते हो। करेक्शन मैं आपको बता दूं, यहाँ पे इसको डिलीट कर देता हूँ। तो पीछे की पिक्चर ली हुई है, थोड़ी हैवी पिक्चर आ गई है वो, जिसकी वजह से हैंग हो रहा है। आ, मैं इसको स्लाइड को डिलीट करता हूँ, यहाँ से राइट क्लिक करता हूँ और स्लाइड को मैं डिलीट कर देता हूँ। ओके, राइट क्लिक करता हूँ, स्लाइड को डिलीट कर देता हूँ। ओके, अब ये पिक्चर आई। अब इस पिक्चर को आप यहाँ से बैकग्राउंड में जाएंगे और यहाँ से पिक्चर करेक्शन, तो पहले आप पिक्चर को इंसर्ट करानी पड़ेगी हमें। यहाँ से इसको भी डिलीट कर देता हूँ मैं, इसको डिलीट कर देता हूँ और पिक्चर फाइल में जाएंगे और पिक्चर में से पिक्चर इंसर्ट करा लेंगे कोई भी। जैसे मैं भी पिक्चर इंसर्ट करा लेता हूँ अपनी ही एक थंबनेल। ओके, अब यहाँ से पिक्चर करेक्शन, आप पिक्चर करेक्शन भी कर सकते हो। देखिए इसका कलर ज़्यादा कम होना या फिर ये सॉफ्ट शार्प, तो आप प्रैक्टिकल करेंगे सब समझ में आएगा आपको। बस आपका प्रैक्टिकल करने की देर है, सब कुछ इजीली समझ में आएगा। पिक्चर कलर भी चेंज कर सकते हो और आर्टिस्टिक इफेक्ट भी डाल सकते हो। उसके बाद आपका आ गया पैटर्न। आप यहाँ पैटर्न आप देख सकते हो कि कई टाइप के पैटर्न है आपके यहाँ पे, जैसे मैं क्लिक कर रहा हूँ और बाकी आप प्रैक्टिकल कीजिएगा, ये सब आपको समझ में आ गया होगा। तो इस तरह आप ये सब कुछ कर सकते हो। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट क्या है हमारे स्लाइड में, स्मार्ट ग्राफिक्स। स्मार्ट ग्राफिक्स क्या होता है? Smart art allow you to visually communication information rather than simply using the text. जैसे आप सिंपली यूजिंग कोई टेक्स्ट लिखते हो तो इससे अच्छा है कि आप स्मार्ट ग्राफिक्स में किसी तरह से उसको समझाइए। ओके, तो मैं प्रैक्टिकली समझाऊंगा। PowerPoint has a variety of smart graphics. You can use the illustrate and organize different type of the ideas to insert a smart graphic. Step are as follows. तो इसको थोड़ा हम इंसर्ट कर लेते हैं, सब कुछ समझ में आएगा कैसे कैसे करना है। सेलेक्ट इंसर्ट टैब पे जाना है, then select the smart art command in the illustration group, a dialog box will appear. और जी डायलॉग बॉक्स आपके सामने जो आएगा आप देखिए उसको। उसके बाद और भी कुछ दिया हुआ है, select a category on the left of the dialog box and review the smart art graphics that appears off center. अब यहाँ पे कैटेगरी आ जाएगी, इसमें से कैटेगरी कोई भी उठा सकते हो। Select the desired smart art graphic and okay. जैसे आप यहाँ से कैटेगरी उठा लोगे उसके बाद आपको यहाँ से ओके कर देना है। The smart art graphic will appear on the current slide, जहाँ स्लाइड होगी वहाँ पे अपीयर हो जाएगा। Click text in each box and type the text you want to add. और जो बॉक्स ऐड हो जाएंगे आप उसमें कुछ भी लिख सकते हो। When you add the smart art to your presentation, two additional tabs appear on the ribbon under smart tools. जैसे आप करोगे तो दो टैब और ओपन हो जाएंगे, और ये दो टैब कौन से हैं, डिजाइन एंड फॉर्मेट टैब। चलिए नेक्स्ट आगे देखते हैं। नेक्स्ट फॉर्मेट टैब दिया हुआ है कि नहीं दिया हुआ है, वो नहीं दिया हुआ है। तो चलिए पहले प्रैक्टिकल कर लेते हैं कि इसका प्रैक्टिकल है क्या। ओके, तो यहाँ पर प्रैक्टिकल की तरफ चल रहे हैं हम, और प्रैक्टिकल में हम इसको वापस कर देते हैं और नॉर्मल स्लाइड पे चले जाते हैं। तो यहाँ पर हमें इंसर्ट पर जाना है, सबसे इंसर्ट पर बताया था, और इस इंसर्ट पर जाने के बाद आपको स्मार्ट आर्ट पर जाना है। जैसे आप इस पर क्लिक करोगे एक बॉक्स आ जाएगा और कहा लेफ्ट में इसकी स्टाइल आ जाएंगे। आप देख पा रहे हो यहाँ पे स्टाइल क्या है। चलिए तो मैं यहाँ स्टाइल की बात कर रहा हूँ, तो एक एक एरो ले लेता हूँ और यहाँ पे एरो पे जैसे मैं कोई स्टेप लिखना चाहता हूँ कि कहाँ कहाँ क्या क्या है, या फिर ये ले लेता हूँ और इस प्रोसेस को ओके करता हूँ। ओके करने के बाद आप यहाँ टेक्स्ट कुछ भी लिख सकते हो, A B C as you wish, आपका माइंड जहाँ तक चलता है, मेरा माइंड ज़्यादा नहीं चलता है, मैं आपको बता दूँ, ठीक है। तो आप कुछ भी लिख सकते हो, यहाँ भी कुछ लिख सकते हो, और आ, किसी चीज़ को आप शो कराना चाहते हो तो ऐसे ग्राफ के थ्रू आप शो करा सकते हो। मैं ग्राफ मीन टू से कि ऐसे डिजाइन के थ्रू शो करा सकते हो, देख पा रहे हैं यहाँ पर। और फिर उस उन्होंने कहा था कि आप स्मार्ट टूल का टैब खुल जाएगा, आप इसमें से भी आ, चेंज कर सकते हो। जैसे मैंने ये क्लिक ये चेंज किया तो देखिए आप देख पा रहे हो यहाँ पर। तो आप इन टैब का यूज करके, तो ये वीडियो काफ़ी बड़ी हो जाएगी, इन टैब का यूज करके आप ट्राई कीजिएगा और कोई प्रॉब्लम आती है तो मुझे कमेंट बॉक्स में लिख भेजिएगा। ओके, तो smart art tool mean to say कि आपका मैंने आपको ये बता दिया कि आप स्मार्ट आर्ट को इलस्ट्रेशन ग्रुप से ग्रुप में से कैसे इंसर्ट कराने वाले हैं, सारा प्रोसेस मैंने आपको बता दिया। चलिए आगे की तरफ देखते हैं, creating a photo album. Photo album mean to say कि आप शादी की एल्बम आपने बहुत सारी देखी होंगी। शादी की एल्बम में तो आ, आप क्या होता है, एक के बाद एक फोटो चलता रहता है। ऐसी आप इसमें भी एक एल्बम मतलब एक प्रेजेंटेशन बना सकते हो जिसमें सारे फोटो एक लाइन से लग जाएंगे। तो चलिए प्रैक्टिकल भी देखेंगे। PowerPoint allow you to import a set of picture into a photo album presentation. When you use the photo album feature, PowerPoint allow create a new presentation. जैसे आप इस फीचर को यूज करते हो तो एक नई पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन बन जाती है। तो to create a photo album step are follows.
स्टेप टू हमें फॉलो करनी है। इंसर्ट टैब पर जाना है आपको और आपको यहाँ से सिलेक्ट करना है photo album command in the image group. Image group में है and then select a new photo album, और आपको न्यू फोटो एल्बम सिलेक्ट करना है। जैसे आप इंसर्ट में गए और इंसर्ट में जाके आपने यहाँ पर ट्राई किया। The photo album dialog box appear, locate the click on a file disk. अब जो भी आपकी फोटो होंगे वहाँ की लोकेशन आपको निकालनी है, मतलब लोकेशन के लिए पूछेगा। Select desire image files, click insert, और आपको क्या कर देंगे, आप उसको सिलेक्ट कर देंगे और इंसर्ट कर देंगे। चलिए, तो और आप यहाँ देख सकते हो कि एक डायग्राम दिया हुआ है जिसमें कई सारे फोटो ये दिए गए हुए हैं और आप इन फोटोओं को इंसर्ट करा रहे हैं। ओके, तो ये इंसर्ट कराएंगे। और नेक्स्ट स्टेप है the photo album dialog box provide several options for moving, adjusting and changing the layout of picture. तो इसमें कुछ दिए हुए हैं कि आप चेंज कर सकते हो, उनका मूव कर सकते हो, एक फोटो आपको ऊपर ले जाना है या नीचे ले जाना है, तो प्रैक्टिकली भी करेंगे। Edit as needed and then click create to insert picture into the photo album. तो आगे uh, एक डायग्राम और दिया हुआ होगा, हाँ ये डायग्राम दिया हुआ है, तो इसमें आप मूव अप मूव डाउन यहाँ से कर सकते हो, then picture layout change कर सकते हो, फिट स्लाइड प्रैक्टिकल कर सकते हो यहाँ पे। और यहाँ पे ये होने के बाद आप क्रिएट पे क्लिक करने वाले हो। तो लिखा हुआ है a separate presentation will be created for the photo album, by default it will be include a title page and one picture per slide. तो इसलिए एक फर्स्ट जो फर्स्ट वाला पेज बनेगा वो टाइटल पेज बनेगा, उसके बाद आपके ये सारे के सारे पिक्चर सेट हो जाएंगी। ओके, आगे तरफ देखते हैं आगे आ, कुछ इसके बारे में दिया हुआ है नहीं, ऑडियो के बारे में दिया हुआ है। तो फिलहाल इसका ही प्रैक्टिकल करेंगे हम, टॉपिक बाय टॉपिक प्रैक्टिकल करते जा रहे हैं। तो सबसे पहले क्या करना है, आपको इंसर्ट पर जाना है। इंसर्ट पर जाने के बाद आपको एल्बम मतलब इमेज ग्रुप में जाना है, यहाँ पे आप देख सकते हो। और इमेज ग्रुप में जाने के बाद आप एल्बम पे क्लिक करेंगे और न्यू फोटो एल्बम ले लेंगे। और न्यू फोटो एल्बम में आप जहां आपके फोटो हैं, पिक्चर्स हैं, वहां जाएंगे, फाइल डिस्क पर क्लिक करेंगे। फिर से बता दूं, फाइल डिस्क पर क्लिक करेंगे और क्लिक करने के बाद ये मेरे बहुत सारे मेरे पास ये पिक्चर्स हैं, इन पिक्चर्स को मैं ले लेता हूं और मैं आप ही की स्लाइड के पिक्चर ले लेता हूं। चलिए मैं देखता हूं, यहाँ पर आपके स्लाइड के पिक्चर भी कहीं ना कहीं सेव होंगे मेरे पास। This picture और यहाँ पर एक और थोड़ा सा wait, six class six class six और class 6 में आपका चैप्टर नंबर फोर। ओके, तो चैप्टर नंबर फोर में ये सारे आपके ये पिक्चर लिए हुए हैं, मैं सबको सिलेक्ट कर लेता हूँ, कंट्रोल ए करके और इंसर्ट कराता हूँ। इंसर्ट करते ही देखिए आप यहाँ देख सकते हो किसी स्लाइड को आप अप डाउन भी ले जा सकते हो। यहाँ पर आप देख रहे हो, यहाँ पर अप ले जा सकते हो और डाउन भी ले जा सकते हो। फिट टू स्लाइड करना है, आप पिक्चर करना है, टू पिक्चर करना है, जो भी करना है, मैं फिट टू स्लाइड करूँगा। ओके, यानी ए एक पिक्चर का मतलब है कि एक स्लाइड पर एक पिक्चर आएगी, एक स्लाइड पर दो पिक्चर आएंगी, एक स्लाइड पर चार पिक्चर आएंगी। यहाँ पर यहाँ पर प्रीव्यू आप देख सकते हो। शेप क्या होना चाहिए, राउंड शेप होना चाहिए, रेक्टेंगुलर शेप होना चाहिए, सैंपल फ्रेम होना चाहिए, जो भी है। ओके, तो मैं नॉर्मली एक पिक्चर लेना चाहता हूँ, क्रिएट करूंगा। जैसे मैं क्रिएट करूंगा तो एक न्यू स्लाइड बन जाएगी। और यहाँ पर आप देख सकते हो कि अब मैंने एंड में पढ़ा था कि एक पहला पेज अलग बनेगा भाई प्रवीण कुमार मेरे नाम से, उसके बाद ये स्लाइड आपकी ऑटोमेटिक आपकी ये बन चुकी है। आप देख सकते हो यहाँ पे मैं क्लिक कर रहा हूँ और जितनी मैंने पिक्चर ली थी ये चल रही है। ओके, तो मैं इसको प्ले करके दिखाऊंगा आपको। स्लाइड पे जाऊंगा, फ्रॉम बिगिनिंग से करूंगा। अब आप देख सकते हो ये सारी स्लाइडें आपकी ये चलती रहेंगी, मीन टू से कि आप क्लिक करोगे चलती रहेंगी और अपने आप भी चलती रहेंगी। वो प्रैक्टिकल में हम समझेंगे कैसे चलेंगी वो। ओके, तो होप सो कि ये मैटर समझ में आ गया होगा कि आप एक एल्बम भी बना सकते हो। चलिए अब बात करते हैं आगे की। चलिए तो अब है इंसर्ट ऑडियो। अब आपको किस स्लाइड में ऑडियो इंसर्ट करानी है। PowerPoint allow you to add a sound to your presentation. PowerPoint allow करता है कि आप अपने साउंड में प्रेजेंटेशन सॉरी प्रेजेंटेशन में साउंड ऐड कर सकते हो। तो which opens up many possibilities. PowerPoint allow you to insert audio file from your computer और you can search a file clip art audio to find the audio to find audio you need. मतलब आपके कंप्यूटर में है तो आप उस स्लाइड में ऑडियो इंसर्ट करा सकते हो, अदरवाइज क्लिप आर्ट ऑडियो में से करा सकते हो। To insert audio step are the as follows. ये <clears throat> audio insert कराने के लिए कुछ स्टेप दिए हैं। From the insert tab click the audio <clears throat> drop down arrow in the media group menu opens. Do one of the following: select audio from the locate and select the desired audio file, then click insert. मतलब कहा है कि अगर आपके पास कंप्यूटर में है तो आप वहां से ले लीजिए, अदरवाइज आप क्लिप आर्ट में से ले लीजिएगा। ओके, और आगे देखते हैं कि आगे दिया हुआ है। अब इसके बाद है हमारा इसी में ही कीवर्ड्स इन सर्च फॉर। आप जो क्लिप आर्ट है उसमें सर्च करेंगे, then click गो, गो पर क्लिक करेंगे, the result will appears in the clip art pane. जो भी आप सर्च कर रहे हो वो आ जाएगा। Once you have found the audio file you want to use, click the insert it into the slide. जो आपको ऑडियो ढूंढने वो मिल जाती हो आप, तो आप स्लाइड में उसको इंसर्ट करा दीजिएगा। सिलेक्ट रिकॉर्ड ऑडियो सिलेक्ट कीजिएगा। Type a name for the audio recording if you want to click the red record button to start recording. When you are finishing recording click the stop button. When you are done click OK. आप अपनी ऑडियो भी रिकॉर्ड कर सकते हो। ओके, तो the audio file will be insert into the slide. Okay, तो ये स्लाइड में आ जाएगी आके। ओके, तो पहले सबसे पहले इतना सा काम कर लेते हैं, प्रैक्टिकली इसको कर लेते हैं। तो हम स्लाइड की तरफ चलते हैं। अब हमें इंसर्ट करानी है एक ऑडियो, तो आप क्या करेंगे, इंसर्ट पर क्लिक करेंगे और एक ऑडियो में जाएंगे। तो मैं तीनों चीज़ बता दूं, ऑडियो फ्रॉम फाइल। तो यहाँ हमारे कंप्यूटर में से अगर एक ऑडियो लेनी है तो मैं यहाँ पीसी में जाऊँगा, सॉरी डेस्कटॉप पर मैंने एक ऑडियो ली हुई है और कहीं ना कहीं प्रॉब्लम मुझे शो नहीं हो रही है, वो मैं देख लेता हूँ एक बार।
थोड़ा इसको मिनिमाइज कर लेता हूँ। यहाँ मैंने ऑडियो ली है और ये शो नहीं हो पा रही है, शायद इसका फॉर्मेट मैच नहीं कर रहा है। चलिए ये शो नहीं हो पा रही तो कोई नहीं, मैं इसको इंसर्ट करा लेता हूँ। मैं सिंपली वे में इसको इंसर्ट करा लेता हूँ कि मैं यहाँ पर जाता हूँ और मैं यहाँ पर छोड़ देता हूँ इसको, और ये सिंपल वे में इंसर्ट हो गई है ऑडियो मेरी, लेकिन ये प्ले होने में प्रॉब्लम करेगी क्योंकि नॉर्मली आपकी आप मेरे पीसी में कोई ऑडियो फाइल नहीं पड़ी हुई है। तो आप क्या करेंगे, ऑडियो फ्रॉम फाइल करेंगे और अपने पीसी में सर्च करेंगे और आप देखेंगे, एक मिनट मैं डेस्कटॉप फिर से करके देख लेता हूँ। डेस्कटॉप में मैंने फाइल सेव की थी, वो शो नहीं हो रही है यहाँ पर, और ऑडियो फाइल ओके कोई प्रॉब्लम नहीं है। आप एक काम तो आप अपने कंप्यूटर में इसे इसे इंसर्ट करा लीजिएगा, और अदरवाइज आप दूसरा मैं मेथड बता दूं, क्लिप आर्ट फ्रॉम ऑडियो, यहाँ से आप सर्च कर सकते हो। क्लैप सीयर्स है, आप इसको इंसर्ट करा लीजिएगा और मैं इसको इंसर्ट करा लेता हूँ। ये आ चुकी है और मैं इसको प्ले भी करके दिखाता हूँ आपको। ओके, ये प्ले हो रही है इसका। और इसके बाद आ, आपको अगर अपनी ऑडियो अपनी रिकॉर्ड करनी है, फिर से आप इंसर्ट में जाएंगे। इंसर्ट में जाने के बाद आप क्या करेंगे, रिकॉर्ड ऑडियो करेंगे और रिकॉर्डिंग कोई भी नाम डाल देंगे और यहाँ पर रिकॉर्ड करेंगे। और मैं क्लिक कर दिया मैंने, hello hello hello, I am recording and I am teaching class six chapter M S PowerPoint. अब मैं इसको बंद कर देता हूँ। बंद करने के बाद मैं ओके कर देता हूँ और ये ऑडियो यहाँ पर इंसर्ट हो जानी चाहिए। कहीं ना कहीं इंसर्ट क्यों नहीं हुई? ओके, इंसर्ट हो चुकी है। ये ये हमारी रिकॉर्डिंग है आ, जो मैंने अभी अभी प्ले की थी, और ये रिकॉर्डिंग जो मैंने अभी बनाई थी।
और मैं
क्लिक कर दिया मैंने, hello hello hello, okay, I am recording and I am confuse हूँ क्योंकि आ, मुझे मैं सुन नहीं सकता आ, जो मैं अभी रिकॉर्डिंग के टाइम पे।
मैं थोड़ा confuse class six chapter M S PowerPoint.
मैं फिर से इसको डिलीट कर देता हूँ। डिलीट करके मैं अपनी ऑडियो को फिर से बनाता हूँ। यहाँ पे ऑडियो में जाऊँगा, रिकॉर्ड ऑडियो करूँगा और यहाँ पे मैं स्टार्ट करता हूँ। Hello hello hello, we are studying about the more on PowerPoint two thousand ten. Okay, और मैं यहाँ से इसको क्लोज कर देता हूँ और मैं ओके कर देता हूँ। और मैं इसको ज़रा ट्रायल कर ले लूँ कि ये चल रही है कि नहीं चल रही है रिकॉर्डिंग इसकी। ओके, इसकी रिकॉर्डिंग चल रही है, ठीक है।
Hello hello hello, we are studying about the more on PowerPoint two thousand ten.
तो इस तरह से आप इसकी रिकॉर्डिंग कर सकते हो।
Okay, और मैं यहाँ से
होप सो कि ये भी आपकी समझ में आ गया होगा, नहीं आया होगा तो प्लीज़ यार मुझे कमेंट जरूर कर देना कि आपकी समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है। चलिए आगे की तरफ चलते हैं इसको और आगे का मैटर क्लियर करते हैं कि ऑडियो हमने रिकॉर्ड इंसर्ट करा लिया है, अब वीडियो इंसर्ट करानी है। तो वीडियो इंसर्ट कराने के लिए सेम वही प्रोसेस है और मैं ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करूँगा। तो पावर पॉइंट में आपको क्या करना है कि आपको ये करना है कि आ, आपको फिर से इंसर्ट पर क्लिक करना है और इंसर्ट पर क्लिक करने के बाद वीडियो पर क्लिक करना है और आप वीडियो फाइल में से ले सकते हो। ओके, तो सिलेक्ट वीडियो फ्रॉम वेबसाइट और वेबसाइट से भी सिलेक्ट कर सकते हो आप किसी वीडियो को। और इसके साथ साथ दिया है video will be added the slide, आपकी जो वीडियो हो वो स्लाइड पर ऐड हो जाएगी। ओके, तो मैंने सारे मेथड आपको समझा दिए हैं। चलिए तो अब वीडियो की बात करते हैं, वीडियो को भी इंसर्ट कर लेते हैं।
यहाँ पर हम इसको डिलीट कर देता हूँ। राइट क्लिक मैं इस पर सिलेक्ट करके डिलीट का बटन दबा दूंगा, डिलीट हो जाएगा। अब मैं वीडियो इंसर्ट कराता हूँ, तो इंसर्ट में जाऊँगा, इंसर्ट वीडियो में जाऊँगा, तो वीडियो के पहले ऑप्शन देख लूँ, from file, clip art, sorry यहाँ पर from file, website and clip art video. तो देखो फ्रॉम फाइल मैं इसको इंसर्ट करा सकता हूँ। तो मैं अपने आ, मेरे पास कोई वीडियो छोटी मोटी वीडियो होगी तो मैं छोटी मोटी वीडियो की तरफ जा रहा हूँ। हैवी वीडियो लूँगा तो वो टाइम ज़्यादा लेगा, तो मैं छोटी सी वीडियो को इंसर्ट करा लेता हूँ। ये वाली इंसर्ट करा ली है मैंने, one point five M B की समथिंग है ये मेरी, और मैं इसको प्ले करता हूँ। देखिए ओके, ये वीडियो प्ले हो चुकी है। अब आगे बात करते हैं कि ये वीडियो प्ले होने के बाद और भी कुछ ऑप्शंस दिए हुए हैं वीडियो के लिए, तो हम फिर से इंसर्ट में जाएंगे। इंसर्ट में जाने के बाद उनके ऑप्शंस को देख लेंगे। फ्रॉम वेबसाइट, वेबसाइट पे अगर कोई वीडियो हो तो आप वेबसाइट से उठा सकते हो। ओके, और नेक्स्ट है clip art video. Clip art video ये कुछ वीडियो दी हुई है छोटी मोटी, मैं इसको इंसर्ट करा लेता हूँ। और ये एक ये यहाँ प्ले होने वाली वीडियो नहीं है क्लिप आर्ट की। ओके, ये एक थोड़ी नहीं मैं कहूँ जी I F file है, तो कोई खास तरीके से प्ले नहीं होगी। चलो मैं इस फाइल इस प्रेजेंटेशन को थोड़ा प्ले कर लेता हूँ। मैं स्लाइड में जाता हूँ और फ्रॉम करंट प्रेजेंटेशन। ओके, अब आप देख रहे हो कि ये भी प्ले हो चुकी है, और मैं और देखिए आप ये भी प्ले हो चुकी है। ओके, तो इस तरह दोनों फाइल हमारी प्ले हो चुकी हैं। चलिए तो आगे की तरफ देखते हैं कि आगे क्या हुआ, क्या दिया हुआ है। आ, थोड़ा बैक, चलिए आगे पढ़ते हैं। स्लाइड ट्रांजिशंस, बहुत ही अच्छी बात है कि स्लाइड ट्रांजिशंस कैसे होना चाहिए, ट्रांजिशंस का मीन क्या होना चाहिए सीखते हैं। Transitions are the motion effect that add movement to your slide from one slide to other another. मतलब एक स्लाइड से दूसरे पर स्लाइड पर जाते हैं तो उसके ट्रांजिशंस कैसे होने चाहिए। तो यहाँ पे कुछ दिए हुए हैं। There are three category of unique transitions to change from all which can be found on the transition. Three category दी गई हैं और थ्री कैटेगरी में हम थोड़ा थोड़ा प्रैक्टिकल करेंगे। सब सबटल का यूज करेंगे और सबटल के बाद हम यूज करने वाले हैं एक्साइटिंग का, और एक्साइटिंग के बाद यूज करेंगे हम डायनामिक कंटेंट का। इन सब का यूज करेंगे और इनमें बहुत अच्छे अच्छे डिजाइन दी हुई हैं। तो इसको अप्लाई करने के लिए क्या करना है, to apply a transition step are as follow, कुछ स्टेप फॉलो करनी है। The slide, select the slide you want to modify, slide को आपको सिलेक्ट करना है जिसको आप चेंज करना चाहते हो। Click the transition tab, locate the transition to the slide group by default, none is applied is slide. Okay, तो अब इसमें भी हम थोड़ा देख लेते हैं। और क्लिक और click the more drop down arrow to display all the transitions, click a transition to apply it to selected slide, this automatically preview the transitions.
अब इसका प्रैक्टिकल देखेंगे हम कि सबसे मैं आपको इसके थ्रू बता दूंगा। आपको सबसे पहले ट्रांजिशन में जाएंगे और ट्रांजिशन में जाने के बाद यहाँ बहुत सारे ट्रांजिशन दिए हुए हैं और यहाँ पे आप यहाँ क्लिक करके और भी ट्रांजिशन आएंगे, सारी कैटेगरी आएंगी, आप उन कैटेगरी को यूज कर सकते हो, चला सकते हो। चलिए आगे भी अगर इसके में कुछ दिया हुआ है इसके बारे में, तो इन the timing group, यहाँ टाइमिंग ग्रुप भी दिया हुआ है। तो सबसे पहले टाइमिंग ग्रुप की बात बाद में करेंगे, सबसे पहले हम बात करते हैं यहाँ पर कि इन ट्रांजिशंस का मतलब क्या होता है। तो जैसे मैंने यहाँ पे स्लाइड ली हुई है, तो यहाँ पर मैं सबसे पहले ट्रांजिशन पे जाऊँगा। ट्रांजिशन पे जैसे मैंने इस पर क्लिक करता हूँ, मान लीजिए मैंने क्लिक किया तो आप देख सकते हो इस पर क्लिक किया और ये देखिए आप यहाँ पे अलग अलग हैं। ओके, मैं सब पे क्लिक करके दिखा रहा हूँ, लगभग सब पे तो नहीं दिखाऊंगा, आप प्रैक्टिकल कीजिएगा और कोई प्रॉब्लम आई तो पूछिएगा। Then यहाँ पर आप एरो पर क्लिक करेंगे ड्रॉप डाउन पर, और देखिए यहाँ पर मैंने सबटल की बात हुई थी, एक्साइटिंग की बात हुई, डायनामिक की, तो तो सबटल में आप प्रैक्टिकल कर, कर लेना। और मैं यहाँ पर आप और भी देख सकते हो, और मैं देखिए ये सब हमारी स्लाइड की डिजाइन्स हैं कि आप जैसे नेक्स्ट स्लाइड पर जाएंगे तो ये अप्लाई हो जाएगा। तो मैं एक बार फिर इसकी बताता हूँ कि कैसे है। तो मैं स्विच पर क्लिक कर देता हूँ ये वाली स्लाइड पर और स्लाइड शो करता हूँ, फ्रॉम बिगिनिंग से करता हूँ। तो देखिए स्लाइड चेंज होगी तो इसी स्टाइल में होगी। ये आ, स्लाइड मैंने ली थी पिछली बार, अप्लाई टू ऑल, मुझे ये ट्रांजिशंस क्या करना है, अप्लाई टू ऑल कर देना, अप्लाई टू ऑल। अब ये सब पर होगा ये वाला, और मैं स्लाइड पर क्लिक करूंगा और फ्रॉम बिगिनिंग। अब देखिए हर जो स्लाइड चेंज होगी वो इसी स्टाइल में चेंज होने वाली है। ओके, चलिए तो आगे देखते हैं कि आगे क्या दिया हुआ है इसमें। In the timing group do follow, timing group में कुछ फॉलो करने के लिए कहा है। देखिए, click the sound drop down menu to display the list transition sound, you will hear the sound and see the live preview of the transitions as you over each hover over each sound. Hover का मतलब होता है कि आप उसके ऊपर कर्सर ले जाओ, वो ऑटोमेटिक प्ले करेगा। Select the desired duration, duration आप सेलेक्ट कर सकते हो। You want to use the same transition for all slide in the presentation, click to apply. तो आप जो मैंने अभी भी बताया था आपको कि आप सब पर उसको अप्लाई करना चाहते हो तो आप click to apply. Advance slide में बात करेंगे, let you choose the how to advance slide. If you want to slide to stay on screen till the user click the mouse और press a key, check on mouse click. तो आप देख सकते हो कि जब तक आप माउस क्लिक नहीं करोगे तब तक स्लाइड आगे नहीं जाएगी। तो चेक ऑन माउस क्लिक के ऑप्शन को हम चेक का लगा देंगे, प्रैक्टिकली भी बताऊंगा। If you want to next slide to appear after the certain duration, automatically check after and adjust the time. Okay, आपको यहाँ क्या करना, check after and adjust the time. To remove a transition, select the slide, choose a none from the gallery in the transition to this slide group. और आप चाहते हो कि कोई भी इसमें ट्रांजिशंस ना लगे तो आप नन को यूज करने वाले हो। तो मैं आगे देख लेता हूँ आगे इसके बारे में और भी कुछ दिया हुआ नहीं दिया हुआ है, तो आप प्रैक्टिकल करेंगे हम। तो प्रैक्टिकल में मैं आपको फिर से बता दूं कि यहाँ ट्रांजिशंस हमने क्लिक किया था और ट्रांजिशंस क्लिक करने के बाद तो साउंड की बात बात करेंगे। तो साउंड जैसे मैं यहाँ पर मैं आपको बता दूं, देखो साउंड पे जैसे ही मैं होवर करता हूँ, मतलब माउस को ले जाता हूँ, आप देख रहे हो साउंड बज रहा है, देख सकते सुन सकते हो नीचे से। ओके, आप ये साउंड को आ, क्लिक कर सकते हो जैसे स्लाइड चेंज होगी। तो मैं यहाँ ड्रम वाला साउंड ले लेता हूँ, एक ड्रम वाला साउंड है, कॉइन वाला भी साउंड है, ड्रम। ओके, अब मैं स्लाइड को प्ले करके दिखाता हूँ और देखो साउंड बजने वाला है यहाँ पर। ओके, और इसको अप्लाई टू ऑल कर देना है हमें। तो ट्रांजिशन में जाएंगे, ट्रांजिशंस में अप्लाई टू ऑल कर देंगे। ओके, अब यहाँ बात करते हैं कि जब तक आप क्लिक ना करें माउस पर, जैसे तो आपके जैसे अभी मैं बार बार जो स्लाइड चेंज हो रही है वो क्लिक करने पर हो रही है, और आप चाहते हो कि नहीं आपके क्लिक करने पर नहीं, ऑटोमेटिक पाँच सेकंड बाद या दो सेकंड बाद ऑटोमेटिक चेंज हो जाए। मैं यहाँ पे टू सेकंड लगा देता हूँ और ऑटोमेटिक चेंज होगी। तो मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, यहाँ पर स्लाइड पर क्लिक करता हूँ और फ्रॉम बिगिनिंग, तो ऑटोमेटिक टू सेकंड बाद ये चेंज होती जाएगी। अब मुझे माउस पर क्लिक करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। ओके, तो आप ये देख सकते हो, इस तरह से आप इसको यूज कर सकते हो। ओके, होप सो कि आपको ट्रांजिशंस भी समझ में आ गया होगा। चलिए, तो यहाँ पर अब ट्रांजिशंस क्लियर हो गया तो थोड़ा और क्लियर कर देते हैं चैप्टर को, और हमारा चैप्टर और भी आगे है एनिमेशन। तो एनिमेशन के बारे में पढ़ते हैं कि एनिमेशन क्या होता है। Animation are the special effect that you can add to text and object on a slide. Animation effect are the are a great way to focus audience attention on important point and hold viewer insert in your presentation. देखिए एनिमेशन का मैं आपको एनिमेशन का प्रैक्टिकली समझा दूंगा, आपको जल्दी समझ में आ जाएगा। मान लीजिए मेरे पास ये पिक्चर है, ठीक है, मैं यहाँ पे ये पिक्चर ले लिया, या इस पिक्चर को ले लेता हूँ या अपनी वीडियो को ले लेता हूँ, और मैंने यहाँ पे एक एनिमेशन लगा दिया। एनिमेशन लगा दिया कि अब ये पिक्चर ना ऐसे आनी चाहिए या इस तरह से आनी चाहिए, या फिर आ, बहुत अच्छी एक बताता हूँ, इस तरह से आनी चाहिए। ओके, आप देख सकते हो यहाँ पर। तो ये एनिमेशन होता है अटेंशन करने के लिए, और एक डिजाइन भी अच्छी हो जाती है, अटेंशन भी अच्छे हो जाते हैं। ये डिपेंड करता है कि आप कितनी अच्छी स्लाइड बना सकते हो। चलिए आगे चलते हैं। Different animation effect are organise into four types. यहाँ चार टाइप के एनिमेशन दिए गए हैं। नंबर वन एंट्रेंस दिया गया है, this control how to object enters the slide. Then emphasis दिया हुआ है, this animation occur while the object is on the slide and are often Triggered by the mouse click. Exit दिया हुआ है, this this control how the object exit the slide. मैं सबके प्रैक्टिकली आपको बताने वाला हूँ। और मोशन पाथ, मोशन पाथ दिया हुआ, these are the similar to emphasize effect except the object moves within the slide along the pre determined path like a circle. अभी देखो मैं अभी यूज करने वाला हूँ इसको और आ, मैं इसको प्रैक्टिकली भी करूंगा अभी। To apply the animation an object step are the follows. Number select an object, click the animation tab. In the animation group click more drop down arrow to view the available animation. Then select the desired animation effect. The object will now have a small number next to it to how to that has it has an animation also. In the slide pane, the slide will now the have a star symbol next to it. यहाँ आप टाइमिंग भी सेट कर सकते हो कि कितनी देर में आ, अगली एनिमेशन हो। You can add the animation to other text or object and same slide, they will be number two three and so on and will run in that sequence. यहाँ पर जब हम स्लाइडिंग सेट करेंगे तो वन टू थ्री फोर करके आ, वो आपका एनिमेशन सेट होगा। To decide when the animation will start, click the drop down menu arrow of the start box in the timing group and choose the required options. आप टाइमिंग लगा सकते हो, या मैं कहूँ जैसे आप क्लिक करोगे तो चेंज होनी चाहिए, तो आपके स्लाइडिंग पर आपके एनिमेशन होना चाहिए, या विद प्रीव्यू जो this will start the effect at the same time as the previous effect, जैसा है वो प्रीवियस इफेक्ट की तरह वर्क करेगा। After preview previous this will start the effect when the previous effect end. And next बताने वाला हूं मैं आपको, to remove an animation select it and click the delete key. तो आपको एनिमेशन क्लिक करना है तो रिमूव, तो आपको डिलीट की करना है। नेक्स्ट करते हैं हम रिहर्स टाइमिंग, बात की बात है। तो हाल फिलहाल की मैं पिछले बार एक चीज़ नहीं आपको बताया था, एक टॉपिक मैं बताना भूल गया था। जैसे कि आपने यहाँ पर स्लाइडिंग में एनिमेशन लगाया था, ओके, तो यहाँ पर एनी सॉरी ट्रांजिशंस लगाया था। ट्रांजिशन में आप चाहते हो आप ट्रांजिशंस ना वर्क करे तो आप इसमें से सिलेक्ट करके नन कर दोगे, अब ट्रांजिशंस यहाँ पे काम नहीं करेगा। चलिए अब एनिमेशन पर काम करते हैं। एनिमेशन पर काम करने के लिए मैं आपको एक छोटा सा पॉइंट बताऊं, जैसे पावर पॉइंट लिखा हुआ है और पावर पॉइंट में मैं आप लिख मैं यहाँ पर लिख देता हूँ। चलिए पावर पॉइंट को यहीं थोड़ा डिजाइन कर देता हूँ, मैं यहाँ पर थोड़ा बड़ा कर देता हूँ इसको, मैं रेड कर देता हूँ, फॉन्ट स्टाइल भी चेंज कर देता हूँ साथ के साथ, और मैं फिर से यहाँ पर लिख देता हूँ, कहीं कुछ गलती हुई, यहाँ पर लिख देता हूँ प्लीज सब्सक्राइब my channel, और मैं इसको मैंने ये लिख दिया है आपके लिए। सब्सक्राइब ध्यान से कर देना, वीडियो अच्छी लग रही हो, समझ में आ रहा हो, क्योंकि कंप्यूटर है, प्रैक्टिकली करोगे समझ में आएगा, अदरवाइज वो समझ में आना थोड़ा मुश्किल होता है। ओके, तो मैं यहाँ पे इसको येलो कलर में कर देता हूँ। येलो कलर में करने के बाद मैं इसको थोड़ा सा और बड़ा कर देता हूँ और टेक्स्ट स्टाइल को भी चेंज कर देता हूँ। चलिए टेक्स्ट स्टाइल में ये रहने देता हूँ। अब यहाँ पर मुझे एनिमेशन लगाना है। एनिमेशन आप किसी टेक्स्ट पे भी लगा सकते हो, पिक्चर पे भी लगा सकते हो। जैसे मैंने इस पर क्लिक लगाया, इस पर लगाने के लिए देखिए आप अलग अलग एनिमेशन है, प्रैक्टिकल करना, समझ में सब कुछ आएगा। ओके, अब इसके बाद आ जाता है grow, okay, then zoom, bounce, bounce ऐसे वर्क करता है। चलिए अब इसके बाद आ जाते हैं हम एम्फेसाइसिस। एम्फेसाइसिस देखिए, अब यहाँ पर देखिए यहाँ पर वन लिखा आ रहा है। ओके, देख सकते हो। अब मैं दूसरे पे लगाने वाला हूँ, मैं दूसरे पे लगाने वाला हूँ line colour. Okay, line colour नहीं सेट, आपको समझ में आया। ये आप देखिए इसका कलर चेंज हो जाएगा। अब मैं प्ले करके दिखाता हूँ फ्रॉम the current slide. देखिए ये आ गया और ये ओके, ये चेंजेस हुआ। और भी मैं इसमें आपको एनिमेशन लगा के दिखाता हूँ। मैं यहाँ पर बाउंस, आप देख रहे हो यहाँ बाउंस हो रहा है। अब उसके बाद आ जाता है कि लाइन, अब मैं इसको गोलाई में घुमाना चाहूँ तो गोलाई में घुमा सकता हूँ, सर्कल में, लूप में चला सकता हूँ, लूप में चला सकता हूँ। आप देख रहे हो यहाँ पर कस्टम पाथ बना सकता हूँ। कस्टम पाथ के लिए थोड़ा टाइम लगेगा, आपके सिलेबस में भी नहीं है, मतलब मीन टू से आपके चैप्टर में भी नहीं है, रैंडम। ओके, इस तरह आप बना सकते हो। और यहाँ पर देखेगा ये पहले नंबर पे काम करेगा और ये दूसरे नंबर पे काम करने वाला है। ओके, तो मैं यहाँ पर इसको प्ले करके दिखाता हूँ आपको। ओके, तो ये इतना हम कर चुके हैं यहाँ पर। अब उसके बाद बात आ जाती है कि ट्रांजिशंस में, सॉरी एनिमेशन में कुछ और भी पॉइंट है हमारे पास। आ, कुछ पॉइंट ऐसे मैं नॉर्मली समझा दूं कि नंबर वन मैं यहीं से ले लेता हूं यहाँ पर कि ये देखिए ऊपर की तरफ फ्लो कर रहा है, ये राइट डाउन सॉरी लेफ्ट और ये टॉप। ओके, अब यहाँ पे बात आ जाती है कि आ, मैं थोड़ा स्लाइड की तरफ चलूँगा। अपने को स्लाइड में क्या क्या दिया हुआ था मैं उसको क्लियर कर लूँ ज़रा। और यहाँ बात आ जाती है कि ये वन टू थ्री की बात क्लियर हो गई है कि आप जो भी आप यहाँ पे एनिमेशन लगाते हो तो वन टू थ्री नंबर आने वाला है। अब यहाँ पे आ रहा है ऑन क्लिक विद प्रीवियस और आफ्टर प्रीवियस। अब इसकी बात करते हैं कि ऑन क्लिक विद प्रीवियस और आफ्टर प्रीवियस की। ओके, तो चलते हैं अपनी स्लाइड की तरफ और इसको क्लियर कर लेते हैं ज़रा। तो सबसे पहले हम क्या करने वाले हैं कि यहाँ पर जो भी एनिमेशन दिया हुआ है हम एनिमेशन पर जाके इसको हम मैं अभी नन करने वाला हूँ इन दोनों को एनिमेशन को। अब मैं एनिमेशन लगाने वाला हूँ यहाँ पर, तो एनिमेशन मैं वाइप का लगा देता हूँ और यहाँ भी वाइप कर देता हूँ। ओके, मैंने वाइप कर दिया है दोनों एनिमेशन, आप देख सकते हैं यहाँ वन है और यहाँ टू है, मतलब ये अलग चलेगा और ये अलग चलेगा। अब बात करते हैं यहाँ पर कि ऑन क्लिक, ऑन क्लिक पर तो पहले ये चलेगा फिर ये चलेगा। अब इसके बाद बात करेंगे हम विद प्रीवियस, जो पहले वाला है उसी के साथ चलने वाला है। मैं प्रीव्यू दिखा दूं यहाँ पर, देखिए दोनों एक साथ चल गए हैं। अब मैं यहाँ पे बात करूंगा आफ्टर प्रीवियस, तो पहले क्या होगा, पहले फिर ये चलेगा और उसके बाद ये चलेगा, मतलब पहले ये चला फिर ये चला, तो यहाँ पर ये अंतर हो जाता है। देखिए दोनों के एक साथ चलने वाले हैं ये यहाँ पर, और लेकिन जब मैं ऑन क्लिक करूंगा तो ये अलग अलग यहाँ पर दिखाएंगे। ऑन क्लिक करूंगा तो यहाँ पर ऑटोमेटिक ये अलग अलग शो हो चुके हैं। ओके, तो अब चलिए आगे की तरफ देखते हैं आगे क्या है, और आगे की तरफ देखेंगे रिहर्स टाइमिंग। रिहर्स टाइमिंग क्या होता है? Rehearse timing can be useful if you want to set up a presentation to play at the certain speed without having a click through the slide to present it. Rehearse timing क्या करता है कि आप चाहते हो कि आपकी प्रेजेंटेशन ऑटोमेटिक प्ले हो जाए और एक कुछ टाइम आप सेट करेंगे और आपको क्लिक ना करना ना करनी पड़े, ऑटोमेटिक स्लाइड चलती रहे, तो आप रिहर्स टाइमिंग का यूज करेंगे। Using this feature you can you can save timing for each slide and animation. आप इस फीचर का यूज करके आप एवरी स्लाइड के लिए आप टाइमिंग सेट कर सकते हो। To rehearse timing set step are the follow, और आपके लिए कुछ स्टेप फॉलो करनी है। Select the slide show tab and locate the setup group. आपको सेटअप ग्रुप में जाना है और मतलब स्लाइड शो पर जाना है और यहाँ पर आपको सेटअप में जाना है। सेटअप में जाने के बाद क्लिक the rehearse timing, आपको किस पे क्लिक करना है, क्लिक रिहर्स टाइमिंग पर क्लिक करना है। You you will be taken of taken a full screen view of your presentation, और आपको ये जो फुल स्क्रीन पर व्यू होगा आप यहाँ पर शो होगा, मतलब आप जैसे इस पर क्लिक करोगे फुल स्क्रीन पर आपकी प्रेजेंटेशन शो होगी। Okay, practice practice presenting you slide show when you are ready to move to next slide, click the next button on the recording toolbar in the top left corner. If you uh, perfect uh, sorry prefer can also use the right arrow key. तो यहाँ पर एक टूल बार आने वाली है आपके सामने, जैसे मैं आपको यहाँ पर दिखा दूँ, ये टूल बार आएगी आपको, और आप इस टूल बार में नेक्स्ट का यूज कर सकते हो और टाइमिंग सेट कर सकते हो यहाँ पर। तो मैं आपको नेक्स्ट बताऊँ यहाँ पर, when you have reached the end of the show, जब आप स्लाइडिंग के एंड पे जाने वाले हो तो आपको यहाँ पे एस्केप प्रेस करना है and your slide show a dialog box will appear. एक डायलॉग बॉक्स अपीयर होगा आपके सामने with the total time of your presentation. Okay, तो if you if you are satisfy with your timing then click yes, आपके सामने ये टाइम आएगा और आप सेटिस्फाई हो तो आप यस को क्लिक कर दोगे। तो प्रैक्टिकल कर लेते हैं इसका। तो हम अपनी स्लाइड की तरफ चलते हैं और स्लाइड में हम प्रैक्टिकल करेंगे। आप देख सकते हो यहाँ पर कि मैं एक यहाँ पर स्लाइड पर मैं क्लिक यहाँ पर फ्रॉम बिगिनिंग किया है और मैं बार बार मुझे या तो माउस की दबानी पड़ रही है या कीबोर्ड में से कोई की दबानी पड़ रही है यहाँ पर। ओके, तो आप यहाँ पे क्लिक किए साउंड सुन सकते हो, बीच बीच में आ रहा है। जैसे मैं क्लिक करूंगा आप क्लिक का साउंड आएगा, आप दे सुनेंगे यहाँ पे क्लिक का साउंड आया, तब जाके ये नेक्स्ट होगा। Then मैं फिर क्लिक करूंगा तब नेक्स्ट फिर आएगा, then मैं क्लिक करूंगा फिर नेक्स्ट आएगा। ओके, तो आप ये साउंड सुन सकते हो, आ, क्लिक का साउंड सुना होगा आपने। तो अब यहाँ पे मैं बात करता हूँ कि ऑटोमेटिक सब कुछ प्ले होता होता जाए। तो आप क्या करेंगे, आप यहाँ पर स्लाइड शो में आप स्लाइड शो में जाने वाले हो और रिहर्स टाइमिंग पर क्लिक करने वाले हो। तो रिहर्स टाइमिंग पे जैसे आप क्लिक करोगे तो ऑटोमेटिक फुल स्क्रीन पे चलेगा और यहाँ पर टाइमिंग चल रही है कि कितनी देर बाद आप स्लाइडिंग को देना चाहते हो। उसके बाद आप नेक्स्ट क्लिक कर सकते हो और फिर नेक्स्ट टाइमिंग आप देखते रहना कि दो सेकंड बाद तीन सेकंड बाद देना चाहते हो, या फिर आप नेक्स्ट का क्लिक ना करके आप अपनी स्लाइड के लिए बाहर माउस पर क्लिक करते माउस की क्लिक करते रहिएगा, ऑटोमेटिक चेंज होता रहेगा। ओके, तो मैं फिर से नेक्स्ट कर देता हूँ और आप देख सकते हो यहाँ पर मैं और मैं जल्दी जल्दी कर देता हूँ, फिर आपको प्ले करके दिखाऊंगा मैं यहाँ पे। और देखिए यहाँ पर आ गया है the total time of the show two two seconds, और ये मुझे लगता है कि सही है तो मैं इसको यस कर दूंगा। ओके, अब ये यस करने के बाद नॉर्मली इसका जो टाइप बदल गया है, व्यू बदल गया है, तो आप इसको चेंज कर सकते हो। व्यू में जाके आप नॉर्मल स्लाइड कर दोगे, जैसा है वैसा हो जाएगा। उसके बाद आप स्लाइड शो में जाकर फ्रॉम बिगिनिंग कर दोगे। अब मैं यहाँ पर कोई माउस का यूज नहीं कर रहा हूँ, कोई कीबोर्ड का यूज नहीं कर रहा हूँ, अब ऑटोमेटिक मेरी ये स्लाइड है वो चलती जा रही है। ओके, आप देख रहे हैं स्लाइड चल रही है, ऑटोमेटिक चल रही है, मैं किसी चीज़ को टच नहीं कर रहा हूँ यहाँ पर। आप प्रैक्टिकल करेंगे तो ऑटोमेटिक समझ जाएंगे कि ये कैसे वर्क करता है। और यहाँ पर आप देख ही रहे हो ये स्लाइड मेरी बाईस सेकंड में कंप्लीट हो रही है। ओके, तो इस तरह से आप ऑटोमेटिक प्ले करने के लिए रिहर्स टाइमिंग का यूज करते हैं। चलिए नेक्स्ट देखते हैं कि नेक्स्ट हमारी बुक में क्या दिया हुआ है। प्रिंटिंग the presentation. देखिए प्रेजेंटेशन को प्रिंट करने के लिए तो कोई ज़्यादा बड़ी बात नहीं है, फिर भी पढ़ लेते हैं इसको। To print presentation step are the follows, click file tab and go to the back stage view. आपको जो फाइल टैब खोला है उसमें जो मेनू खुलेगा जिसको बैक स्टेज व्यू बोलते हैं उसमें जाएंगे। क्लिक the print, print पर क्लिक करना है, मतलब select print. The print pane appears with the print setting and on the left and the preview on the right. तो पैनल ओपन होगा तो आप प्रीव्यू राइट में शो होगा उसका। आगे देखते हैं, आप ये देख ही रहे हो कि यहाँ पे प्रिंट के लिए हो जाएगा। और select the printer from your drop down list, आपका जो प्रिंटर होगा आपको सिलेक्ट कर लीजिएगा। If you only want to print certain slide, अगर आपको स्लाइड को प्रिंट करना चाहते हो तो you can type the range of the slide, otherwise select the print all slides. तो आप यहाँ पर रेंज सेलेक्ट कर सकते हो। मैं सेलेक्ट बताऊंगा कि आप कैसे सेलेक्ट करेंगे। Determine the and choose how you want to slide the appears on the page.
Full page slide, one per page, notes notes page slide and notes for every slide printed on below another one side per page, outline print slide outline, handout when you print handout with three slides you get the slide. मैं सबको प्रैक्टिकली बताऊंगा, मतलब आपको क्या कैसे चेंज कर सकते हो। Select the number of copies, finally click the print. आप इनमें से कोई भी सिलेक्ट सिलेक्ट कर सकते हो और, और आ, आप प्रिंट दे सकते हो। चलो प्रेजेंटेशन की तरफ चलते हैं। फाइल में जाएंगे, फाइल में जाने के बाद आप प्रिंट पर क्लिक करने वाले हो। मैं यहाँ पर प्रिंट पर क्लिक किया। अब यहाँ पर देख सकते हो कि आपके सामने प्रिंटर्स हैं, आप यहाँ सेलेक्ट कर सकते हो। तो मैंने अपना do P D F नाम का प्रिंटर सेलेक्ट कर दिया। अब यहाँ प्रिंट ऑल स्लाइड, आप ऑल करना चाहते हो, प्रिंट the current slide केवल यही करना चाहते हो, या कस्टम स्लाइड आप कौन कौन सी करना चाहते हो। तो मैं कहूँ अगर ऑल करनी है तो ऑल के लिए आप यहाँ पर जैसे आपको फर्स्ट स्लाइड करनी है या फर्स्ट से लेके फाइव तक करनी है या फर्स्ट से लेके थ्री तक करनी है, आप कर सकते हो। Then आपका आया था फुल पेज पर करनी है या नोट्स पेज, आपको इस तरह से दिखाई देगा ये। और या फिर मैं बात करूंगा कि आपको आउटलाइन इस तरह से दिखाई देगा। ये सबका आगे क्लास सेवन्थ में बताया गया होगा कि ये आउटलाइन और ये सब होता क्या है। एक स्लाइड पर वन, एक पेज पर एक पेज पर दो, एक पेज पर तीन और एक पेज पर हॉरिजॉन्टली हो जाता है। आप देख रहे हो, आप यहाँ पे आ, सबका प्रैक्टिकली देख पा रहे हो यहाँ पर। और ज़्यादा स्लाइड आप जो भी चाहते हो आप यहाँ से आप कर सकते हो। ओके, जिस तरह से आपको लगता है कि आपके लिए ये बेटर ऑप्शंस है। ओके, तो आप ये सब करने के बाद आप क्या कर देंगे, प्रिंट पर क्लिक कर देंगे और आपकी स्लाइड प्रिंट आउट होने लगेगी। चलिए आगे की तरफ देखते हैं कि आगे हमारे चैप्टर में क्या दिया हुआ है। आगे चैप्टर में रिवीजन दिया हुआ है और रिवीजन का मतलब आप जानते हो, आप पहले से मेरी क्लासेस ले रहे हो तो रिवीजन ये आपको खुद ही स्टडी करनी है। स्क्रीन को पॉज कर लीजिएगा और देख लीजिएगा इस रिवीजन में यहाँ पर, और या स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा तो ध्यान से पढ़ लीजिएगा, बुक हो तो बुक में से पढ़ लीजिएगा। रिवीजन क्या होता है कि आपके पूरा चैप्टर का एक निचोड़ मतलब कंक्लूजन होता है कि यहाँ पर आप क्या क्या पढ़े, क्या क्या आपने सीखा, वो पूरे चैप्टर का सब कुछ निचोड़ निकाल के दे देते हैं। और एक ये मेन मेन पॉइंट होते हैं जो आपको यहाँ ट्रू फॉल्स में हेल्प करते हैं, फिल इन the blanks में मदद करते हैं या टिक the correct option से मदद करते हैं और क्वेश्चन आंसर में भी ये हेल्प करते हैं। सो गाइज, आपको अगर मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कर देना, सब्सक्राइब कर देना और शेयर भी कर देना अगर आपके फ्रेंड्स मेरे चैनल से पढ़ रहे हो। ओके, तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में इसकी एक्सरसाइज के साथ एंड क्वेश्चन आंसर के साथ। So thank you for watching my video और टेस्ट देना बिल्कुल मत भूलिएगा, टेस्ट आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। Okay, thank you for watching my video.